नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है Harshit Dwivedi, मैं आपको स्वागत करता हूं अपनी इस वीडियो में। देखिए, advent of Europeans in India चल रहा है। The Dutch East India Company किस तरीके से इंडिया में आई, क्या हुआ, कैसी इनकी इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी से लड़ाई हुई और कैसे इनका पतन हुआ इंडिया में, इसके बारे में हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं। फिर हमने ये भी देखा था पिछले वीडियो में कि कैसे जो इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी की जो प्रीकर्सर थी उसको एक चार्टर मिला एलिजाबेथ से, क्वीन एलिजाबेथ से, वो लोग इंडिया में आए। अब बात करेंगे कि प्रोग्रेस कैसे हुई English Company की इंडिया में। और जब बात करते हैं कि English Company की प्रोग्रेस कैसे हुई इंडिया में, तो पहले उनका Foothold हुआ वेस्ट में और साउथ में, जिसके बारे में हमने पिछले वीडियो में बात की। अब हम इस वीडियो में बात करेंगे बंगाल पे उन्होंने कब्जा कैसे किया, बंगाल पे कब्जे की शुरुआत कैसे हुई। बाद में फर्रुखसियर के फरमान आएंगे, उस फर्रुखसियर के फरमान में क्या बोला गया, इन सब चीजों को देखेंगे और फिर पूरी एक टाइमलाइन देखेंगे, एक क्रोनोलॉजी देखेंगे कि कैसे ब्रिटिशर्स की एंट्री हुई और एंड तक क्या-क्या हुआ। तो उसको हम लोग इस वीडियो में कवर करेंगे दोस्तों। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों इस वीडियो को लाइक का बटन जरूर दबा दीजिए, हो सके तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कर दें। देखिए, बंगाल का जो प्रोविंस था काफी रिच था। ये जो ब्रिटिशर्स थे, आप कह सकते हैं कि सत्रहवीं शताब्दी की शुरुआत से ही इनकी बंगाल की तरफ नजर थी। भाई अच्छी खासे वहां पे प्रॉफिट्स थे, ट्रेड रेवेन्यू अच्छा था वहां पे। आप देखोगे कि अकबर के समय, अगर आपने मेरी एनसीईआरटीज की बुक्स देखी है, मैंने आपको बताया था कि अकबर के समय ही मुगलों का बंगाल पे कब्जा हो गया था और बंगाल को एक सूबा बना दिया गया था और एक इंपॉर्टेंट सूबा था बंगाल। बाद में आप देखोगे कि भाई शाहजहां और मुमताज महल का बेटा शाह सूजा, शाह सूजा जी को बनाया जाएगा सूबेदार बंगाल का। ओके, तो भाई ये जापना के बेटे थे तो इनको गवर्नर बनाया गया। ब्रिटिशर्स ने क्या बोला कि चलो शाह सूजा जी को पटाते हैं। शाह सूजा जी के पास पहुंचे सोलह सौ इक्यावन में। ब्रिटिशर्स ने इनसे कहा कि भाई हमको आपके इस बंगाल के इलाके में ट्रेड करना है। शाह सूजा ने कहा ठीक है तुम ट्रेड करो, तुम एक काम करो, तीन हजार रुपए दो तुम बंगाल सूबे की ट्रेजरी को, इस तीन हजार के बदले तुम बंगाल के पोर्ट्स में ट्रेड कर सकते हो, तुम्हें किसी भी तरीके की ड्यूटी को भरने की जरूरत नहीं पड़ेगी। उसके बदले में आप अपनी फैक्ट्रीज भी, ट्रेड फैक्ट्रीज भी सेटअप कर सकते हैं। तो ठीक है भाई, ब्रिटिश कंपनियों का मजा आ गया भाई। तो ब्रिटिश कंपनियों ने बंगाल के आसपास अपनी ट्रेड फैक्ट्रीज को सेटअप करना शुरू किया। तो हुगली की फैक्ट्री आपकी सेटअप हुई सोलह सौ इक्यावन के लगभग। फिर आप देखेंगे कि आसपास की जो जगहें थी वहां पे भी फैक्ट्री सेटअप होंगी, जैसे कि पटना में फैक्ट्री सेटअप होगी, कासिम बाजार में फैक्ट्री सेटअप होगी दोस्तों, राजमहल में फैक्ट्री सेटअप होगी। अब देखिए जो शाह सूजा ने इनको फरमान दिया था, शाह सूजा ने जो तीन हज़ार रुपए के बदले में इनको जो प्रिविलेज दी थी, प्रिविलेज ये थी कि बिना ड्यूटी भरे आप अपना ट्रेड कर सकते हैं। लेकिन ऑब्वियसली बात है, जो वहाँ के ऑफिशियल्स थे, जो कस्टम ऑफिशियल्स थे, उनको पैसा कमाना था, करप्शन उस समय पे भी था। तो कस्टम ऑफिसर हमेशा इन अंग्रेज़ी मर्चेंट से पैसे मांगते थे, टोल के, और अलग अलग तरीके से इस कंपनी से पैसा निकालने की कोशिश करते थे। तो चलो भाई, चीज़ें होती रही। अब देखिए, जो जो कंपनी के ऑफिशियल्स थे ना दोस्तों, ये कॉमर्शियल पर्पस के साथ साथ अब पॉलिटिकल पर्पस को भी इंपोज करना चाहते थे। यानी कि इन ऑफिशियल्स को लगने लगा था कि अगर हमको ठीक से कॉमर्स करना है, ठीक से ट्रेड करना है, तो हमारा थोड़ा पॉलिटिकल कंट्रोल होना चाहिए, क्योंकि जब हमारा पॉलिटिकल कंट्रोल होगा तो हम धंधा भी अच्छा कर पाएँगे। तो ये एक फोर्टिफाइड सेटलमेंट चाहते थे हुगली में। हुगली फोर्टिफाइड सेटलमेंट क्या कि मान लीजिए एक इन्होंने बेस बनाया, अब ये वैसे तो ट्रेडिंग बेस है, इनको परमिशन मिली ट्रेडिंग की, बट इसको चारों तरफ़ से फोर्टिफाई कर देंगे, बड़ी बड़ी दीवारें खड़ी कर देंगे, अंदर मिलिट्री होगी, प्रॉपर ऑर्गेनाइज्ड मिलिट्री। तो इस तरीके की चीजें इन्होंने करने की सोची। अब देखिए करने की कोशिश कैसे की, जो आपकी कंपनी थी ईस्ट इंडिया कंपनी, इसके एक एजेंट थे विलियम हेजेस, नाम लिख देता हूँ यहाँ पे। विलियम हेजेस ने क्या कहा, विलियम हेजेस ने मुगल गवर्नर थे बंगाल के, अगस्त सोलह की बात हुई। और देखिए सोलह के समय पे मुगल एम्परर कौन था, वो हो गए थे अब औरंगजेब। तो उस समय पे जो मुगल गवर्नर थे वो थे शाइस्ता खान। शाइस्ता खान से अपील की विलियम हेजेस ने कि भाई हमें एक ऐसी फैक्ट्री बनाने की परमिशन दी जाए जिसको हम फोर्टिफाई कर सके। इसकी परमिशन उनको शाइस्ता खान से मिली नहीं। शाइस्ता खान ने बोला तुम ट्रेडिंग कंपनी हो, तुमको ट्रेड करना है, तुम्हें फोर्टिफाई करने की क्या जरूरत है। तो भाई इस बात पे जो जो अंग्रेज थे वो नाराज हो गए। आप देखेंगे कि एक तरीके से अंग्रेजों और मुगलों के बीच में लड़ाई सी छिड़ने लगी, थोड़ी हॉस्टिलिटीज आई। शुरू में हॉस्टिलिटीज केवल बातों में थी, धीरे धीरे वो लड़ाई का फॉर्म लेने लगी, अंग्रेज भी हीरो बनने लगे। बट अंग्रेजों ने ध्यान नहीं दिया कि उस समय पे जो सेंट्रल एम्परर थे ना वो औरंगजेब था, और मुगलों की ताकत उस समय पे बहुत थी। तो इस समय पे जो इंग्लैंड ने किया ना, इंग्लिश के रिप्रेजेंटेटिव ने क्या किया, मुगलों से पंगा लिया और गलत पंगा लिया। इसका आप खामियाजा इस तरीके से देखेंगे कि अक्टूबर अक्टूबर 1686 में जो इनकी हुगली की फैक्ट्री थी ना इन ब्रिटिशर्स की, उस हुगली की फैक्ट्री को तहस नहस कर देंगे मुगल, भैया उस पर अटैक मारेंगे और सब तोड़ ताड़ डालेंगे। इसके अगेंस्ट में जो अंग्रेज हैं वो भी भाई शांत नहीं बैठेंगे। तो अंग्रेज क्या बोलेंगे कि भाई तुमने हमारी फैक्ट्री तोड़ी है तो हम तुम्हारे फोर्ट तोड़ेंगे। तो भाई थाना में, फिर ईस्ट मिदनापुर में एक हिजली करके जगह थी, वहाँ पे जो मुगल फोर्टिफिकेशन थे, मुगल के जो किले वगैरह बने थे उनको तोड़ दिया बालासोर में।
अब भाई एक प्रॉपर लड़ाई सी छिड़ी और अंग्रेजों को खदेड़ दिया मुगलों ने। मुगलों ने दौड़ा दौड़ा के मारा अंग्रेजों को। उस समय पे अंग्रेजों को लगा कि मुगलों से लड़ लेंगे, इनकी बहुत बड़ी गलती थी। तो भैया इन अंग्रेजों को मुगलों ने दौड़ा दौड़ा के मारा और रिवर गंगा है ना, रिवर गंगा के माउथ पे गंदी सी जगह जाके इनको छोड़ दिया। गंदी जगह क्यों? क्योंकि आसपास मार्शी लैंड था, ठीक है, प्लेन एरिया इलाके से नदी के पास समुंदर से ज्यादा दूर नहीं इनको जाके छोड़ दिया गया। अब जब मुगलों ने हुगली की फैक्ट्री को तबाह कर दिया, प्रॉपर तरीके से लड़ाई हो गई, उस समय पे एक ईस्ट इंडिया कंपनी का एजेंट था जिसका नाम था जॉब चार्नॉक। जॉब चार्नॉक को समझ में आया कि भाई हम इन मुगलों से हार तो गए हैं, तो इनसे पूरा पंगा लेना ठीक नहीं है। जॉब चार्नॉक ने क्या कहा कि मुगलों से नेगोशिएशन शुरू किए। उन्होंने कहा कि भैया आराम से बात करते हैं, अभी तो हम हार गए हैं। देखिए अंग्रेजों की हमेशा से पॉलिसी रही, अंग्रेज क्या करते थे, लड़ाई छेड़ देते थे, अगर लड़ाई में जीत गए तो अपने हिसाब से कंडीशन इंपोज कर देंगे, अगर वो लड़ाई में हार गए तो दूसरों के साथ नेगोशिएशन करने लगेंगे, कहेंगे भाई ट्रीटी साइन कर लेते हैं या कोई नेगोशिएशन कर लेते हैं आउट ऑफ द वे जाके और शांति ले आते हैं। तो यहाँ पे जॉब चार्नॉक ने यही कहा, इन्होंने कहा कि भैया मुगलों से ठीक से बात कर लो, नहीं तो बहुत बुरी तरह दौड़ा दौड़ा में मारा जाएगा। इन्होंने नेगोशिएशन शुरू किए, ठीक है, और एक जगह पे ये लोग सेटल हुए जिसका नाम था सुतनती। मुगलों के साथ एक ट्रीटी साइन की चार्नॉक ने, ये सब साइन हुई है 1690 में फरवरी के महीने में ये ट्रीटी साइन हुई। एक तरीके से आप कह सकते हैं कि यहाँ पे थोड़ा बहुत पीस आ गया। जो लड़ाई चल रही थी सोलह से जो हॉस्टिलिटी की कंडीशन थी वो 1690 में आके थोड़ी बहुत खत्म हुई। और सुतनती नाम की जो जगह थी वो सुतनती नाम की जगह भाई दे दी गई आपकी इन अंग्रेजों को। ओके, अब सुतनती में अंग्रेजों ने लगाई अपनी एक इंग्लिश फैक्ट्री 10 फरवरी सोलह सौ इक्यानवे को, ठीक है, तो टेंथ फरवरी सोलह सौ इक्यानवे में अपनी एक फैक्ट्री लगाई। अब क्या हुआ कि भाई सुतनती से अपने ट्रेड प्रैक्टिसेस को ये अंग्रेज फॉलो कर सकते हैं। पुरानी वही जो ड्यूटी देते थे कि साल की तीन हजार रुपए की ड्यूटी देंगे तो तीन हजार रुपए की ड्यूटी देंगे, हुगली वाली तो तोड़ी दी थी इन्होंने सेटलमेंट, इस तीन हजार रुपए की ड्यूटी देनी पड़ेगी अंग्रेजों को, मुगलों को, और उसके बदले में ये अपना ट्रेड कर सकते हैं। उस ट्रेड पे इनको सरकारी ऑफिशियल्स को ड्यूटी देने की जरूरत नहीं, पर करप्शन था तो ड्यूटी इनसे छीन ही लेते थे। लेकिन अंग्रेज बहुत नाराज हो गए थे, गुस्सा हो गए थे, उनको ये लग रहा था कि कैसे ना कैसे करके हमको कंट्रोल करना है, लेकिन उनको पता था कि भाई ये मुगल तो बहुत ताकतवर है, इनसे सीधे तो लड़ नहीं सकते। तो बर्धमान करके एक डिस्ट्रिक्ट है, वहां पे एक शोभा सिंह था, शोभा सिंह ने रेबेलियन कर दिया। जब शोभा सिंह ने रेबेलियन कर दिया तो अंग्रेजों को लगा ये मौका है, अब इस शोभा सिंह से लड़ रही होगी आपके बंगाल सूबे के सैनिक, इस समय पे हम लोग कुछ कर सकते हैं। तो उन्होंने क्या किया, सोचा अपना ये जो सुतनती वाला जो फोर्टिफिकेशन, ये जो सुतनती वाला जो इनका सेटलमेंट है ना, जहां पे इन्होंने अपनी फैक्ट्री लगाई थी, उस फैक्ट्री को हम फोर्टिफाई कर लेते हैं। देखिए fortification is the first step towards militarisation. जब भी आप कभी एक मिलिट्री पावर बनने की कोशिश करोगे, एक पॉलिटिकल पावर बनने की कोशिश करोगे, सबसे पहले आप क्या करोगे, आप करोगे फोर्टिफिकेशन। फोर्टिफिकेशन का मतलब है कि जो जगह जहां से आप अपनी एक्टिविटीज को कोऑर्डिनेट करते हो उसको सिक्योर बनाओ। सिक्योर कैसे बनाओगे? उसके चारों तरफ आप बड़ी-बड़ी दीवार खड़ी करोगे, जिससे अगर उस पर कोई अटैक हो तो आप उन दीवालों के पीछे खड़े होगे सेफ जोन में, और ऊपर से नीचे की तरफ अटैक कर सकते हो, अटैक को ठीक तरीके से रिपेल कर सकते हो। तो उन्होंने सोचा कि सुतनती वाली फैक्ट्री को हम लोग कर देते हैं फोर्टिफाई। उस समय पे दोस्तों क्या हुआ, ये लगभग बात होगी सोलह सौ छियानवे में, ये लोग प्लान बना रहे थे कि कैसे भी करके इस फैक्ट्री को हम लोग फोर्टिफाई करेंगे। सुतनती के आसपास के दो और इलाके थे, एक था आपका गोविंदपुर और एक था काली घाट। इस काली घाट को कालीकटा भी कहा जाता है। तो कालीकटा से आप कोलकाता देख सकते हैं। देखिए यहां पे देखिए दोस्तों, गंगा नदी बह रही है, आप यहां देखिए, ये देखिए आपको नजर आ रहा सुतनती, कालीकटा, गोविंदपुर। ये उस समय का कोलकाता है। कहा जाता है कि इन तीनों सेटलमेंट्स को मिलाया, ठीक है, ये बोला जाता है कि कोलकाता शहर की जो स्थापना की गई थी ना, कोलकाता शहर का जो रूट है वो रूट ये है कि अंग्रेजों ने सुतनती, कलिकटा और गोविंदपुर को मिला के एक बड़ा सा एरिया बनाया। वो एरिया था इनिशियल कोलकाता सिटी। फिर धीरे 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 वो एरिया आसपास के एरिया में फैलता गया और ये राइट वाला मैप दिखा रहा है आज पे, आज के समय पे किस तरीके से कोलकाता सिटी एडजस्ट हो रही। तो वही नदी यहां पे भी बह रही है दोस्तों, लेकिन आपको यहां पे एक बड़ा सा शहर नजर आ रहा है, ठीक है। तो ये चीज है। अब देखिए दोस्तों, यहां पे इस चीज से कंफ्यूज मत होइएगा। ये जो नदी मैं आपको बोल रहा हूं ना, मैंने बोला है गंगेज नदी, बट एक्चुअली में गंगेज नदी इसको इसलिए बोला गया, ये है हुगली नदी, बट हुगली नदी एक्चुअली बाद में जाके तो गंगा नदी से ही मिलेगी ना, तो ऑब्वियसली बात है वो गंगा नदी की एक आर्म है, इसलिए यहाँ पे गंगेज रिवर कह दिया गया, बट एक्चुअली में ये हुगली नदी है। आपको पता है जो कलकत्ता शहर है वो हुगली नदी किनारे, तो यहाँ पे गंगा रिवर को देख के कंफ्यूज मत होइएगा। तो अपनी चीज पे वापस आते हैं। तो भाई तीन इलाके थे आपके, ठीक है। अच्छा, ये तीन इलाकों पे कंट्रोल कैसा है? सुतनती में तो फैक्ट्री खड़ी करने की परमिशन मिली थी इंग्लिश को, इंग्लिश मर्चेंट्स को। सोलह सौ अट्ठानवे में क्या हुआ, इन अंग्रेजों ने अपना दिमाग लगा के किसी तरीके से तीन विलेजेस की इन्होंने जमींदारी पे हथिया लिया। कौन से तीन विलेजेस थे? एक तो सुतनती तो था ही, कलिकता भी था और गोविंदपुर था। तो तीनों की जमींदारी मिल गई ब्रिटिशर्स को, इसके लिए इनको बारह सौ रुपया देना पड़ा।
इन तीनों को मिला के इन्होंने बनाया कलकत्ता दोस्तों। और इस कलकत्ता का एडमिनिस्ट्रेशन कहां पे होगा, कहां से होगा? तो इसके लिए एक फोर्टिफाइड सेटलमेंट बनाया गया जिसका नाम था फोर्ट विलियम। ये देखिए, एक एरियल व्यू नजर आ रहा है आपको फोर्ट विलियम का। बैकग्राउंड में आपको हुगली नदी भी बहती हुई नजर आ रही है। फोर्ट विलियम बहुत ही सुंदर सी जगह है दोस्तों, कभी भी कोलकाता जाइए तो फोर्ट विलियम जाके देखिए, वहां का एक प्रोमिनेंट टूरिस्ट स्पॉट है, आज की डेट में भी है। व्हाइट रंग की बड़ी प्यारी सी बिल्डिंग है। तो ये जो फोर्ट विलियम है, आप कह सकते हैं कि 1700 में बना ये। ओके, ये कब बना था? तो भाई सुतनती गोविंदपुर और कलिकटा को जब मिला दिया गया, कलकत्ता शहर बना दिया गया, और इस कलकत्ता शहर को सीट बनाया गया ईस्टर्न प्रेसिडेंसी की, यानी ईस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया में जो अंग्रेजों का एडमिनिस्ट्रेशन होगा उसका मेन सेंटर होगा कलकत्ता, और उस कलकत्ता के अंदर बनाया गया ये फोर्ट विलियम। और इस फोर्ट विलियम के पहले प्रेसिडेंट थे आपके सर चार्ल्स आयरे। ठीक है, तो ये हो गया दोस्तों, आपको इतनी समझ में आनी चाहिए। उसके आगे आते हैं हम लोग फर्रुखसियर पे फरमान के। देखिए ये एक मुगल फरमान है, अब ये फर्रुखसियर का फरमान है कि नहीं ये मुझे नहीं पता, बहुत से फरमान उस समय इशू होते हैं। यहाँ पे मुगल सील भी आपको नजर आ रही है। यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं फर्रुखसियर के फरमान के बारे में दोस्तों। क्या था आपका फर्रुखसियर का फरमान? 1715 में क्या हुआ? देखिए 1707 में मृत्यु हो गई थी औरंगजेब की, और जैसे ही औरंगजेब की मृत्यु हुई, जो मुगल साम्राज्य की नींव थी ना, वो थोड़ी डगमगाने लगी। फर्रुखसियर राज में था 1715 में। उस समय पे एक इंग्लिश मिशन जिसके लीडर थे जॉन सुरमन। अब यहां पे आप कह सकते हो कि इस जगह पे जब अंग्रेज तेजी से ऊपर उठ रहे थे, एक एफिशिएंट मुगल एम्परर की जरूरत थी, एक अकबर जैसे, एक आप कह सकते हैं कि औरंग जैसे, औरंगजेब जैसे मुगल एम्परर की जरूरत थी, लेकिन इतने स्ट्रांग मुगल एम्परर सब थे नहीं। अंग्रेज बहुत चालाक थे। तो ये जॉर्ज सरनेम, सॉर सरमन कह लीजिए, S U R M A N है ये। तो जॉन सरमन की अध्यक्षता में एक मिशन गया अंग्रेजियों का फर्रुखसियर के सामने, और फर्रुखसियर से उन्होंने बातचीत की। ठीक है, फर्रुखसियर खुद ही एक पपेट किंग था। फर्रुखसियर ने इनको तीन फरमान दिए, और इन तीन फरमानों ने बंगाल, गुजरात और हैदराबाद के इलाके में इस ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को अच्छी खासी ताकत दे दी। तो ये जो फर्रुखसियर के फरमान थे ना, आप कह सकते हैं कि मुगल साम्राज्य की कब्र खोदने में काफी काम आएंगे बाद में। तो भाई ये फरमान थे, तीन इलाकों के फरमान थे, बंगाल, गुजरात और हैदराबाद। क्या क्या हुआ कि भाई तीन हजार रुपए ये जो कंपनी थी ये बंगाल के गवर्नर को देती थी। कहा गया कि ये जो तीन हजार रुपए हैं यही दिए जाएंगे मुगल एम्परर को, और उसके बदले में कंपनी जितना भी इंपोर्ट और एक्सपोर्ट कर रही है उस पे उसको किसी भी तरीके की ड्यूटी देने की जरूरत नहीं है। कस्टम ड्यूटी लगती है ना आज की डेट में भी, इंपोर्ट पे ड्यूटी लगती है, एक्सपोर्ट को तो खैर बढ़ाने की बात करी जा रही है आज की डेट में, ताकि ट्रेड डेफिसिट कम रहे, इसलिए एक्सपोर्ट पे नॉर्मल केसेस में ड्यूटी नहीं लगाई जाती है। इनफैक्ट बेनिफिट दिए जाते हैं एक्सपोर्टर्स को। पर उस समय पे एक्सपोर्ट पे भी ड्यूटी लगती थी, इंपोर्ट पे भी ड्यूटी लगती थी, वो ड्यूटी सरकार लेती थी। सरकार कौन थी? मुगल सत्ता। मुगल सत्ता को अंग्रेजों ने क्या बोला, भाई तीन हजार रुपया देंगे और हमारे सारे इंपोर्ट और एक्सपोर्ट पे कोई ड्यूटी नहीं लगाओगे तुम लोग। फर्रुख ने बोला बिल्कुल ठीक है। फिर भैया कंपनी को यह ताकत दी गई कि वो दस्तक इशू कर सकते थे, ठीक है, और दस्तक केवल कंपनी की ट्रेड के लिए नहीं, अपने पर्सनल ट्रेड के लिए भी इशू कर सकते थे दोस्तों। दस्तक क्या होता था? दस्तक एक डॉक्यूमेंट होता था जो कंपनी अपने पेपर पे लिख के दे देगी, और कंपनी ने अगर अपने पेपर पे वो दस्तक लिख के दे दी तो रास्ते में कोई भी पर्सन उस गुड को नहीं रोक सकता, ना उस पर पैसा मांग सकता है। मतलब कंपनी के पास इस समय पे मुगल एम्परर की ताकत आ गई कि भाई वो अपने लेटर हेड पे दस्तक इशू कर रहा है गुड्स को ट्रांसपोर्टेशन के लिए। और इन दस्तकों का इस्तेमाल जो कंपनी के सर्वेंट्स थे उन्होंने भी खूब किया, तो उन्होंने अपना पर्सनल बिजनेस भी वहां पे शुरू कर दिया, खूब पैसा कमाया। इसलिए कहा जाता था कि ईस्ट इंडिया कंपनी की जो पोस्टिंग हुआ करती थी बड़ी जबरदस्त हुआ करती थी, ठीक है। जो इंग्लैंड के बड़े बड़े अमीर घर के लोग थे वो चाहते थे कि उनके बेटे जाके इंडिया में पोस्टिंग करें, बहुत पैसा कमा के आ जाएंगे कुछ दिनों में। फिर कलकत्ता के आसपास के इलाके में जो कंपनी है वो और लैंड को रेंट पे ले सकती है और कम रेंट पे ले सकती है, इस चीज की ताकत दी गई। फिर भाई हैदराबाद में, अब पहले मैंने आपको बताया था कि गोलकोंडा के सुल्तान से काफी सारे कंसेशंस ले रखे थे ऑलरेडी कंपनी ने, तो हैदराबाद में ऑलरेडी कंपनी के पास ट्रेड में बहुत से ड्यूटी एग्जेम्पशंस थे। तो ऑब्वियस सी बात है किसी तरीके का हैदराबाद में भी आपको रेंट देने की जरूरत नहीं है, ये बोला फर्रुखसियर ने अपने फरमान में। तो भाई बंगाल में तो तीन हजार रुपए देके कोई आपको ड्यूटी वगैरह देने की जरूरत नहीं है। हैदराबाद में क्या हुआ था पहले कि हैदराबाद में पहले जो गोलकोंडा का सुल्तान था उसको 500 पगोड़ा देके ड्यूटी देना बंद कर दिया था। यही चीज यहां पे हो गई कि भैया कोई भी ट्रेड होगा हैदराबाद में उस पर हम ड्यूटी नहीं देंगे, ये चीज हुई। तो ये प्रिविलेज भी मिली कंपनी को। तो अब उनको ड्यूटी देनी थी केवल मद्रास प्रेसिडेंसी की, जो रेंट देना था वो केवल मद्रास प्रेसिडेंसी का रेंट देना था। फिर सूरत में, सूरत एक इंपॉर्टेंट ट्रेड सेंटर था उस समय पे, सूरत में भी क्या किया ईस्ट इंडिया कंपनी ने बोला कि भाई दस हजार रुपया देंगे और इस दस हजार रुपए के बदले जितना भी हम इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर रहे हैं उस पर किसी भी तरीके की ड्यूटी नहीं लगाई जाएगी। और यह बोला गया कि कंपनी, ईस्ट इंडिया कंपनी जो कॉइन्स को बनाएगी उन कॉइन्स को एज अ करेंसी माना जाएगा पूरे मुगल एम्पायर में। अब ये कबर ही तो खोदी फर्रुखसियर ने, क्या किया देखिए, कभी भी ध्यान दीजिए, जो करेंसी को मिंट करने की ताकत होती है, एक देश की मुद्रा को जो मिंट करने की ताकत होती है, वो हमेशा सरकार के पास होती है। अगर ये सरकार ये ताकत किसी और को दे दे रही है तो सरकार अपनी सोवरेनिटी किसी और को दे दे रही है। और एक्चुअली में फर्रुखसियर ने यही किया। ये सब चीजें पाने की कोशिश पहले भी ब्रिटिश मर्चेंट्स ने बहुत की थी। तो जहांगीर से कोशिश की गई थी, शाहजहां से कोशिश की गई थी, औरंगजेब से मांगने की कोशिश की गई थी। इनमें से किसी ने भी इस तरीके के कंसेशंस नहीं दिए थे, पर फर्रुखसियर तो एक नंबर का बेवकूफ आदमी था, उसने ये सारे कंसेशंस दे दिए। और किसको दिए? ब्रिटिशर्स को। ब्रिटिशर्स बाद में कबर खोदेंगे इनकी। तो ये चीजें हुई उस समय पे। ऐसे बहुत से और से कंसेशंस मिले, लेकिन देखिए इस समय पे भले ही कंसेशंस लिए अंग्रेजों ने, उन्होंने डायरेक्टली मुगलों से पंगा नहीं लिया, क्योंकि इस समय पे भी इंडिया में एक ताकत थी जो ईस्ट इंडिया कंपनी की अथॉरिटी को चैलेंज कर रही थी, और वो थी फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी। जो फ्रांस की ईस्ट इंडिया कंपनी थी ना दोस्तों, वो भी यहाँ पे बहुत एक्टिव थी, तो वो भी परेशान कर रही थी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को, तो उससे निपटना था। अब वो लड़ाई बाद में होगी। फिर आप देखोगे दोस्तों कि विग नाम की एक पॉलिटिकल पार्टी थी, पॉलिटिकल फैक्शन था यूके में। विलियम पिट द सीनियर है ना, वो इसी विग्स पार्टी के थे। बाद में विलियम पिट द जूनियर आए, उन विलियम पिट द जूनियर के नाम पे ही पिट्स इंडिया एक्ट ऑफ 1784 लाया गया है। खैर वो एक अलग चीज है, बस मैंने एक कनेक्शन बताया आपको। अब ये जो विग्स नाम की पॉलिटिकल पार्टी थी, इंग्लिश रेवोल्यूशन 1688 के बाद इसका इंफ्लुएंस बढ़ा। इसने बोला कि भैया ये ईस्ट इंडिया कंपनी को आपने इतनी ताकत दे दी है, सिर्फ यही ट्रेड कर सकता है, ये गलत है, एक दूसरी कंपनी बनाएंगे। तो उन्होंने एक दूसरी कंपनी बनाई। उस कंपनी के जो हेड थे वो थे सर विलियम नॉरिस, और कहा कि सर विलियम नॉरिस इस दूसरी कंपनी के बिहाफ पे औरंगजेब के कोर्ट में जाएंगे। ये 1701 और 1702 के लगभग की बात है। ये जो दूसरी कंपनी बनी जो कि विग्स के कहने पे बनी, ये पूरी तरीके से फेल हो गई, ये अटर फेलियर था। फिर भाई पार्लियामेंट से प्रेशर आया, क्वीन से प्रेशर आया, और ये बोला गया कि भाई ये जो नई कंपनी विग्स ने बनाई है ना, इस कंपनी को आप ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ ही मर्ज कर दो। तो अब आप यहां पे देखोगे दोस्तों कि अब जो कंपनी उभर के आएगी उसका नाम होगा United Company of Merchants of England trading to the East Indies. यानी एक कंपनी बनी थी 1600 के लगभग, जो कि क्वीन एलिजाबेथ के चार्टर से बनी थी, और एक कंपनी यहां पे बनाई विग्स ने, ठीक है, ये लगभग बनी है सत्रह सत्रह सौ के समय पे। अब इन दोनों कंपनी को मर्ज कर दिया गया और जो कंपनी मर्ज होकर सामने आएगी उसका नाम है United Company of Merchants of England trading to the East Indies, और इसको पॉपुलरली कहा जाता है ईस्ट इंडिया कंपनी। हालांकि जो कंपनी काम कर रही थी इंडिया में उसको लगातार एक नॉर्मल बेसिस पे ईस्ट इंडिया कंपनी कहा जाता है, बट फॉर्मली कहा जाए तो इन दो कंपनीज के मिलने के बाद जिस कंपनी का उदय होगा ना उसे ईस्ट इंडिया कंपनी कहा जाएगा। बट उतना स्पेसिफिक याद रखने की एक्चुअली में कोई जरूरत खास है नहीं दोस्तों।
अब हम बात करेंगे यहाँ पे the formative years of East India Company. तो आपको पता है सबसे पहली टाइमलाइन देखते हैं, 1600 में आपकी इस ईस्ट इंडिया कंपनी का गठन हुआ था, इसको चार्टर मिला था क्वीन एलिजाबेथ से। 1609 में पहली बार इस ईस्ट इंडिया कंपनी को ऑफिशियल रिप्रेजेंटेटिव आया मुगल कोर्ट में, जिसका नाम था विलियम हॉकिंस। विलियम हॉकिंस जब मुगल कोर्ट में पहुंचा तो भैया शाहजहां, आप कह सकते हैं जापाना शहंशाह कौन थे, तो थे आपके जहांगीर, जो कि थे अकबर के बेटे। ये जहांगीर ने बहुत कोशिश की कि सूरत में फैक्ट्री खड़े करने की परमिशन मिले, नहीं मिली, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है पुर्तगीज का बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस था मुगल कोर्ट में। 1611 नवंबर तक ये कोशिश करते रहे, उसके बाद ये हार के चले गए। 1611 में मुगल गवर्नर, सूरत का जो मुगल गवर्नर था, उसने इंग्लिश के कैप्टन को, जिसका नाम था कैप्टन मिडल्टन, इस कैप्टन मिडल्टन को यह परमिशन दे दी गई कि भाई आप सूरत के पोर्ट का इस्तेमाल करके अपना ट्रेड वगैरह कर सकते हो। तो ट्रेड परमिशन मिली, बट फैक्ट्री खड़ी करने की परमिशन नहीं मिली। आप बाद में देखोगे दोस्तों, फैक्ट्री खड़ी करने की परमिशन मिली इन इन अंग्रेजों को 1613 में, और 1613 में सूरत में अपनी फैक्ट्री खड़ी की इन अंग्रेजों ने, और उसके बाद इनकी पुर्तगीज से भी लड़ाई होगी। फिर आप आगे देखेंगे 1615 आया। 1615 में एक इंपॉर्टेंट पर्सन जिसका नाम था सर थॉमस रो, ये सर थॉमस रो पहुंचे आपके मुगल कोर्ट में। ये किसके रिप्रेजेंटेटिव थे? तो किंग, किंग जेम्स वन के रिप्रेजेंटेटिव। तो 1618 में कौन राज में था? 1618 में भाई आपके जहांगीर राज में थे। जहांगीर राज में कब आए? 1605 से लेकर 1627 तक 22 साल का जहांगीर का राज था। तो 1618 में आप देखेंगे थॉमस रो जहांगीर के कोर्ट में आएंगे, जहांगीर से बात करके ये दो फरमान ले लेंगे, ठीक है। उसके बाद साउथ इंडिया में पहली कंपनी, सॉरी पहली फैक्ट्री ईस्ट इंडिया कंपनी ने कहां पे खड़ी की? तो वो खड़ी की मसूलीपट्टनम में। मसूलीपट्टनम के थोड़ा साउथ में इस फैक्ट्री को खड़ा किया गया, मसूलीपट्टनम के पास ही। मसूलीपट्टनम का एक्चुअली पोर्ट बोला जाता है, आंध्र प्रदेश में आता है ये। तो यहां पे भैया फैक्ट्री खड़ी की कंपनी ने। फिर 1632 में, जैसा कि मैंने पहले ही आपको बता चुका हूं कि जो सुल्तान ऑफ गोलकोंडा था, सुल्तान ऑफ गोलकोंडा से परमिशन मिली इन अंग्रेजों को कि भाई आप गोलकोंडा के पोर्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं, आपको किसी तरीके की ड्यूटी भरने की जरूरत नहीं है। बदले में 500 पगोड़े दिए अंग्रेजों ने इस गोलकोंडा के सुल्तान को। उसके बाद आप देखोगे दोस्तों कि कंपनी ने ईस्ट इंडिया में अपनी पहली फैक्ट्री बनाई बालासोर उड़ीसा के पास एक जगह है हरिहरपुर। तो 1633 में हरिहरपुर नाम की एक जगह है, ये हरिहरपुर नाम की जगह बालासोर उड़ीसा में, यहां पे ईस्ट में अपनी पहली कंपनी सेटअप की किसने? अंग्रेजों ने। ये 1633 है। फिर आगे आप देखेंगे सोलह में ईस्ट इंडिया कंपनी को परमिशन मिली कि वो हुगली नाम की जो, जो जगह थी बंगाल में, वहां पे अपनी फैक्ट्री लगा सकते हैं। बाद में उसी फैक्ट्री को तोड़ दिया गया लगभग 1686 में, जो कि मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया।
फिर सोलह में आया शादी का मौका। किसकी शादी हुई? तो भाई ब्रिटिश किंग चार्ल्स टू की शादी हुई पोर्तुगीज प्रिंसेस कैथरीन से, जो कि मैंने आपको पहले ही बताया था। इसके बदले में जो बॉम्बे था वो दहेज में दे दिया गया। बॉम्बे पहले पोर्तुगीज से कंट्रोल में था, दहेज में दे दिया गया। और फिर इसी आइलैंड को बॉम्बे के राजा ने ईस्ट इंडिया कंपनी को दे दिया दस पाउंड की पेमेंट पे, साल की दस पाउंड की पेमेंट पे। सोलह में औरंगज़ेब ने एक फरमान दिया इस ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को कि भाई आप बंगाल में ट्रेड कर सकते हो। सोलह में जब ये सुतनती में चले गए थे तो सुतनती में जब ये अपना फैक्ट्री इन्होंने बना ली तो उस समय पे फिर से मुगल एम्परर ने बोला और जो मुगल गवर्नर था उसने बोला कि चलो भाई तुमने लड़ाई लड़ाई करी, हमने तुमको दबा दिया, अब औकात में रहना, आप तीन हज़ार रुपए दे के तुम अपना ट्रेड फिर से कर सकते हो। और फिर 1770 में तो बिल्कुल ही मट्टी पलित हो गई। 1770 में आए फरुखसियर और फरुखसियर ने दे दिया फरमान, और फरमान ने तो भाई अंग्रेज़ों को वो ताकत दी, वो ताकत आपको बाद बाद में आगे बढ़ते हुए नज़र आएगी, उसको मैं एक्सप्लेन करूँगा टाइम आने पे। तो ये था दोस्तों, इसके बाद अगली वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि कैसे फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी अपने आप को सेटअप करेगी इंडिया में, और उसके एंड तक हम लोग देखेंगे दोस्तों। तो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई हो। पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों, जितने ज़्यादा लोगों के साथ हो सके इस वीडियो को शेयर कर दें। Thank you for watching, have a great day.